मैं डॉक्टर आशा शर्मा, आयुर्वेद चिकित्सक, सभी माताओं बहनों को प्रणाम करती हूँ और उन माताओं बहनों के लिए आज मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ जिनको माहवारी के समय पर बहुत ज़्यादा माहवारी का सामना करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा माहवारी आती है। जो तीन और पाँच दिन के अंतराल वाली जो माहवारी होती है वो तीन या पाँच दिन से बढ़कर जब आठ या पंद्रह दिन तक होने लग जाती है तो उस समय माताएँ बहुत परेशान हो जाती हैं। इस वक्त हम क्या चिकित्सा ले सकते हैं? तो घर में रहते हुए जब बाहर दिखाने भी नहीं जा सकते तो आप घर के लिए आप चाहें तो लिख लें या आप बना लें। एक चम्मच नागकेसर का चूर्ण, एक चम्मच आंवला का चूर्ण, एक चम्मच शतावरी का चूर्ण, एक चम्मच अश्वगंधा का चूर्ण, इन तीनों चारों को एक एक चम्मच मिला के तीन दिन की दवा आप इसमें से बना लें। सुबह दोपहर शाम आ, के हिसाब से एक एक ग्राम की मात्रा में आप लें और उसमें साथ में मिश्री मिलाकर आप ले सकते हैं। जब मिश्री का आप अनुमान से आप उसका मिश्री का मिश्रण उसमें कर सकते हैं और इस दवा को शहद या फिर गर्म पानी के साथ में आप दिन में तीन बार लें तो मुझे लगता है तीन दिन में ही उनको लाभ मिल जाएगा। इसके साथ में एक सिरप हिमालय का एवे केयर आता है। एवे केयर दो चम्मच सुबह, दो चम्मच शाम को, रात को सोते समय दो टैबलेट हर्बोलेक्स की वायु जो अपान वायु का दोष है वो हर्बोलेक्स की दो टैबलेट रात को सोते समय अगर आप लेते हैं तो वो अपान वायु का दोष भी निवृत्त हो जाता है। इस तरीके से ये जो चिकित्सा सूत्र है वो सभी माताएं बहनों को लाभकारी सिद्ध होगा। नमस्कार।